कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे पेंशन पर श्रम मंत्री करेंगे पीएम मोदी से बात। 36 लाख पेंशनर्स पा रहे महज एक हजार रुपये EPS पचानवे पेंशन। गुलबर्गा कर्नाटक के पेंशनर्स विश्वनाथ वली ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया। दावा किया गया कि न्यूनतम पेंशन वृद्धि के लिए 78 लाख पेंशन भोगियों की आवाज़ सरकार तक पहुंच रही है। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO, employees provident fund organisation EPFO पर लगातार आरोपों की बौछार हो रही है। केंद्र सरकार को घेरा जा रहा है। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे को लेकर काफी तनाव का माहौल है। देश भर के पेंशन भोगी बार बार अपनी पेंशन बढ़ाने की गुहार लगा रहे हैं। नए आंकड़े के मुताबिक वर्तमान में एक पेंशन भोगी की औसत पेंशन एक हजार चार सौ पचास रुपये प्रति माह है। इसमें से 36 लाख पेंशन भोगी एक हजार रुपये प्रति माह से कम पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। पेंशनर्स की तरफ से किए जा रहे इस दावे में कितनी सच्चाई है, यह तो EPFO ही बता सकता है। फिलहाल पेंशन भोगियों की बातों को सुन और समझकर यही लग रहा है कि इनकी पेंशन बढ़ाने की जरूरत है। गुलबर्गा कर्नाटक के पेंशनर्स पेंशनर्स विश्वनाथ वली ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया। दावा किया गया कि न्यूनतम पेंशन वृद्धि के लिए 78 लाख पेंशन भोगियों की आवाज़ सरकार तक पहुंच रही है। आंदोलन का नेतृत्व करने वाले पदाधिकारी केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री Mansukh Mandaviya, labour and employment minister Mansukh Mandaviya से मुलाकात की। न्यूनतम पेंशन वृद्धि सात हजार पाँच सौ रुपये करने पर चर्चा की। EPS पचानवे राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी ने बताया कि केंद्र सरकार ने न्यूनतम पेंशन वृद्धि सात हजार पाँच सौ रुपये करने का आश्वासन दिया है। मंत्री मंडाविया ने उन्हें बताया कि इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से चर्चा की जाएगी। इन तमाम बातों के दौरान यह रिपोर्ट में सामने आई कि वर्तमान में एक पेंशन भोगी की औसत पेंशन एक हजार चार सौ पचास रुपये प्रति माह है और इसमें से 36 लाख पेंशन भोगी एक हजार रुपये प्रति माह से कम पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। एनएसी ने बताया कि यदि इस पेंशन में वृद्धि की जाती है तो जीवन सुरक्षा के लिए न्यूनतम सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन मिलनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो अच्छी बात। पेंशन भोगी सनत रावल ने कमेंट किया कि हम EPS पंचानवे पेंशनर्स वरिष्ठ नागरिक आश्वस्त।
रहें। आशा रखें कि सरकार कम समय में न्यूनतम पेंशन स्वीकृत कर सकती है। अगर ऐसा है तो यह अच्छा संकेत, अच्छा प्रयास है। एनएसी जिंदाबाद। अठहत्तर वर्ष का हूँ और एक हज़ार दो सौ चौबीस माह पेंशन मिल रही। रामकृष्ण पिल्लई का भी इस पर कमेंट आया। उन्होंने लिखा, मुझे नहीं लगता कि वर्तमान व्यवस्था के तहत यह संभव है, जिसके अनुसार सामान्य तौर पर स्वीकार्य अधिकतम पेंशन सात हज़ार पाँच सौ है, तो न्यूनतम पेंशन सात हज़ार पाँच सौ कैसे हो सकती है? यदि पेंशन योग्य वेतन सीमा बढ़ाई जाती है तो अधिकतम पेंशन अधिक संभव हो सकती है, वह भी भविष्य के पेंशन भोगियों के लिए। अधिकतम पेंशन की स्वीकार्यता नवंबर 2028 से शुरू होती है, यानी 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से सदस्यता के 33 साल बाद। अपवाद कुछ हो सकते हैं। मैंने अपना सुझाव पहले ही पोस्ट कर दिया है। मैं 78 वर्ष का हूँ और 1224 माह पेंशन प्राप्त कर रहा हूँ। eps 95 न्यूनतम पेंशन, सरकार और EPFO को सबक सिखाने पेंशन भोगियों का बड़ा फैसला। सरकार और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO पर खासा नाराजगी है। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के तहत न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये आखिर कब तक मिलती रहेगी? इसे सात हजार पाँच सौ रुपये कराने की आवाज़ उठ रही है, लेकिन सरकार के कान तक नहीं पहुंच पा रही है। गुस्साए पेंशनर्स ने यहां तक बोल दिया है कि अब घी सीधे अंगुली से नहीं निकलने वाली है, अपना रुख बदलना ही होगा। मोदी सरकार और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO पर खासा नाराजगी है। eps 95 पेंशन को लेकर सोशल मीडिया पर एक पेंशनर्स ने लिखा, अशोक राउत जी, अब आप तो समझ लीजिए कि घी सीधे अंगुली से नहीं निकलेगी, अंगुली को टेढ़ा करने से ही घी मिलती है। जितने भी पार्टी के राजनेता नेता लोग हैं, सभी लोग पर भरोसा करना हमारी मूर्खता है। जब काम रहता है तो आपके घर झाड़ू लगाने वाले हैं, काम हो जाने पर रास्ता बदल जाते हैं। कभी भी विश्वास के पात्र नहीं है, न रहेंगे। अपनी जिंदगी खुद ही समझना है। एक अन्य पेंशनर्स दीपक पटेल ने मन की बात लिखी, कहा, अशोक राउत जी, हड़ताल एवं आंदोलन से कुछ नहीं होना है। सांसदों और विधायकों को बिना कंडीशन के एक एक डेढ़ लाख पेंशन दी जा रही है एवं उन्हें अन्य सुविधाएं भी प्रदान की जा रही है। अतः मेरा आपसे निवेदन है कि महाराष्ट्र चुनाव में वोटों की राजनीति करें। गरीब मजदूर की आवाज़ ऑडियो होती है, उसका उपयोग कर सरकार को सबक दिखाएं।
जनहित में जारी। देश में जितने राजनीतिक पार्टियों हैं, सब एक ही है। सांसद में एक दूसरे को नीचा दिखाने मर्यादा को भूलकर समाज के सामने अपने अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना चाहते हैं। सांसद विधायक का सत्र समाप्त हो जाने पर वही लोग होटल में जाकर मिलकर एक ही थाली में खाना खाते हैं। उस समय ऐसा प्रतीत होता है कि कितनी पुरानी मित्रता है। यह सब जनता को मंत्रमुग्ध कर मूर्ख समझते हैं। यही है कलयुग। इसमें राजनेता का नैतिक कर्तव्य और अधिकार है। ईपीएस पचानवे पेंशन पेंशन को लेकर एक्शन मोड में मोदी सरकार, अठहत्तर लाख लोगों को मिलेगी बड़ी खुशखबरी। ईपीएस पचानवे पेंशन, नई दिल्ली, पेंशन भोगी ईपीएस पंचानवे, ईपीएस पचानवे योजना स्कीम के तहत सरकार से अधिक पेंशन की मांग कर रहे हैं। इस संबंध में सरकार गवर्नमेंट ने शुक्रवार को पेंशनर्स को आश्वासन दिया है। ईपीएस पंचानवे योजना के करीब अठहत्तर लाख पेंशन भोगी न्यूनतम पेंशन बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ करने की मांग कर रहे हैं। ईपीएस पचानवे पेंशन, नई दिल्ली, पेंशन भोगी ईपीएस पंचानवे, ईपीएस पचानवे योजना स्कीम के तहत सरकार से अधिक पेंशन की मांग कर रहे हैं। इस संबंध में सरकार गवर्नमेंट ने शुक्रवार को पेंशनर्स को आश्वासन दिया है। ईपीएस पंचानवे योजना के करीब अठहत्तर लाख पेंशन भोगी न्यूनतम पेंशन बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ करने की मांग कर रहे हैं। पेंशन भोगियों पेंशनर्स के संगठन ने कहा कि केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने उनसे बात की, जिसके बाद श्रम मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया कि ईपीएस पंचानवे योजना के तहत न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा एक बड़ा कदम उठाया जाएगा। औसत मासिक पेंशन एक हजार चार सौ पचास रुपये निर्णय ईपीएस पंचानवे एनएसी के सदस्यों मेंबर्स के विरोध के बाद लिया गया है। देश के विभिन्न हिस्सों से लोगों ने इस विरोध प्रदर्शन में भाग लिया। इस विरोध प्रदर्शन में पेंशन भोगियों पेंशनर्स ने न्यूनतम पेंशन एक हजार चार सौ पचास रुपये से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग की है। वहीं संगठन की ओर से कहा गया कि करीब 36 लाख पेंशन भोगियों को हर महीने एक हजार रुपये से भी कम पेंशन मिल रही है। बुढ़ापे में जीवन कठिन हो जाता है। समिति के अध्यक्ष अशोक राउत ने कहा, श्रम मंत्री मनसुख मंडाविया ने हमें आश्वासन दिया है कि पेंशन भोगियों की समस्याओं का समाधान सरकार गवर्नमेंट द्वारा किया जाएगा। उन्होंने कहा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्राइम नरेंद्र मोदी, हमारी समस्याओं का समाधान ढूंढने के लिए प्रतिबद्ध हैं। वहीं नियमित पेंशन फंड में लंबी अवधि तक निवेश करने के बावजूद पेंशन भोगियों को बहुत कम पेंशन का लाभ मिलता है। इस समय पेंशन राशि में कटौती के कारण लोगों के लिए बुढ़ापे में अपना जीवन यापन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। वहीं अध्यक्ष अशोक राउत ने बताया कि eps 95 योजना के तहत न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग की गई है। इसमें महंगाई भत्ता, डीए और पेंशन भोगी के जीवन साथी के लिए मुफ्त स्वास्थ्य देखभाल शामिल है। इसके बाद राउत का कहना है कि कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों ने पेंशन भोगियों से बात की है और पेंशन में बढ़ोतरी का समर्थन करने का आश्वासन दिया है।